हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी लोगों का law wallah पे। मैं हूं इसरा खान, आपकी law मेंटर, और आज से हम लोग law wallah के फाउंडेशन बैच पे एक नए सब्जेक्ट की शुरुआत करने वाले हैं। From today we are going to start off with the constitution of India. तो ये सब्जेक्ट हम लोग देखें, अगर ये टॉपिक हम लोग देखें तो हर एक स्टूडेंट, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम का स्टूडेंट हो, चाहे वो law स्टूडेंट हो जो नॉर्मल सेमेस्टर के लिए ये वीडियोस देखता हो, उसके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर आप देखें कोई भी एग्जाम उठा के तो constitution of India is the first major subject which is been asked, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस सीरीज में जिस यहाँ पे हम लोग सारे टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं, ये आपके लिए मोर इंपॉर्टेंटली बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है, तो एंड तक के आपको बने रहना है। आज के सेशन में हम लोग constitution के साथ शुरुआत कर रहे हैं और आज के लेक्चर में हम लोग इंट्रोडक्शन टू the constitution लेने वाले हैं। इसमें हम लोग इंट्रोडक्शन लेंगे constitution का, साथ ही साथ हम लोग जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है हमारे constitution का, क्योंकि एक दिन में तो constitution प्रिपेयर नहीं होता है, इसकी लंबी हिस्ट्री है, तो उसका एक ब्रीफ आउटलुक लेने वाले हैं। तो चलिए डेली टारगेट्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग introduction of to the constitution, यहाँ पे हम लोग ये समझेंगे कि constitution एज अ डॉक्यूमेंट होता क्या है, क्या इंपॉर्टेंस है हमारी कंट्री में constitution की। साथ ही साथ हम लोग हिस्टोरिकल बैकग्राउंड लेने वाले हैं constitution का, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि एक दिन का, एक दिन में constitution प्रिपेयर होता नहीं है, ये लंबे समय से इसकी तैयारी चल रही होती है। तो उसी तरह से सोलह सौ, 1600 में जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आती है, वहां से लेकर के 1950 जब हमारा संविधान लागू कर दिया जाता है, ये पूरा सफर हम लोग देखेंगे, ब्रीफ में देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं आप लोगों से ये सवाल पूछूं कि constitution होता क्या है, according to you what is constitution, constitution आपके अकॉर्डिंग क्या है? देखिए, हमारे जो भारत है, हमारी कंट्री में constitution को ग्रैंड नॉर्म माना जाता है। ग्रैंड नॉर्म मतलब ये होता है कि जितने भी ऑर्गन्स हैं, जितने भी प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं हमारे कंट्री के, जो गवर्न करते हैं, चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो गया, चाहे वो लेजिस्लेचर हो गया, चाहे वो judiciary हो गया, वो अपनी पावर को कहाँ से गेन करते हैं? constitution से गेन करते हैं। जितने भी लॉज हमारी कंट्री में हैं वो अपनी पावर को कहाँ से गेन करते हैं? constitution से गेन करते हैं। तो यानी कि constitution जो होता है वो हेड होता है और वो सारे ऑर्गन्स को, सारे लॉज को, सारे एंटिटीज को क्या करता है? पावर देता है। तो इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है ग्रैंड नॉर्म, ठीक है।
ये मत भूलिएगा। तो constitution को अगर हम लोग डिफाइन करने की कोशिश करें, वैसे तो एज सच कोई स्पेसिफिक डेफिनेशन नहीं है। हमारे कंट्री का जो constitution है वो लेंदीएस्ट constitution है, तो इसका कोई एज सच डेफिनेशन नहीं है। It means a document having a special legal sanctity which sets out the framework and the principal functions. Principal functions किसके किसके फंक्शंस बताता है, किसके फंक्शंस बताता है constitution? ऑर्गन्स के फंक्शंस बताता है। और ये ऑर्गन्स क्या हो गए? ये ऑर्गन्स हो गए आपके एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और judiciary. ठीक है, आप constitution में देखोगे एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, judiciary के प्रॉपर फंक्शंस जो हैं अच्छे तरीके से डिवाइडेड हैं। और ये जो डिवीजन है, ये डिवीजन है, ये किस कॉन्सेप्ट को जन्म देता है? इस कॉन्सेप्ट को जो डिवीजन की बात हम लोग कर रहे हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं separation of powers. Separation of powers, ठीक है, कोई एक दूसरे की पावर में इंटरफेयर नहीं करेगा, सबकी अपनी अपनी पावर होगी। और यही जो है हमारे constitution में भी अडॉप्टेड है। ठीक है, organs of the government of the state and declares the principle governing the operation of those organs and declares the principles governing the operation of those organs. Constitution में वो प्रिंसिपल्स बताए जाते हैं किस तरह से उन ऑर्गन्स के द्वारा गवर्नेंस चलेगी हमारी कंट्री में। तो basically as such constitution is not defined, लेकिन अगर आप जनरल सेंस में समझें तो वो ग्रैंड नॉर्म है। ग्रैंड नॉर्म के साथ होते होते के साथ ही साथ एक डॉक्यूमेंट है जो फ्रेमवर्क ले डाउन करता है प्रिंसिपल गवर्निंग ऑर्गन्स के किस तरह से वो आप कंट्री में गवर्नेंस करेंगे। क्लियर हो गई बात? आगे बढ़ते हैं। अब देखिए constitution को अगर हम लोग एक डेफिनेशन के फॉर्म में देना चाहें तो ये क्या है? ये एक living living and organic document है। The constitution refers to the whole system of governance of a country. कहाँ से गवर्नेंस होगी? Constitution के माध्यम से होगी। And the collection of rules which established and regulate और गवर्न द गवर्नमेंट. ठीक है, constitution is not merely a law. उसको मियरली ए law के नाम से आप नहीं जान सकते हो, कॉन्स्टिट्यूशनल law जैसा कि हम लोग कहते हैं, लेकिन वो क्या है, एक पूरी मशीनरी है by which all the laws are made. वो ऐसी मैकेनिज्म, एक ऐसी मशीनरी है जिससे हर एक जो अथॉरिटी है हमारी कंट्री में, चाहे वो लिविंग अथॉरिटी हो, यानी कि जो आप देखोगे जो एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, judiciary के अंदर जो ऑफिशियल्स हैं, या फिर अगर आप देखो जो ऑर्गन्स हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो ट्रिब्यूनल्स हैं, ये सारी पावर्स अपनी कहाँ से गेन करते हैं? ये गेन करते हैं by the constitution of India. Kehar Singh versus Delhi administration का केस था 1989 सुप्रीम कोर्ट का। क्या कहा गया इस केस में? The constitution of India is a constitutive document fundamental to the governance of the country.
आप कंट्री को किस तरह से गवर्न करोगे, गवर्नेंस में क्या आ जाता है आपको पता है, जो सिटीजन्स हैं आपकी कंट्री के उनको किस तरह से आप रूल कर रहे हो, कितनी बात उनकी रखी जा रही है, डेमोक्रेसी, गवर्नेंस, ये सारे वर्ड्स हैंड इन हैंड चलते हैं, ठीक है। Of the country whereby the people of India have provided a constitutional polity consisting of certain primary organs. ठीक है, तो basically Delhi administration versus Kehar Singh versus Delhi administration 1989 के केस में भी जो constitution है उसको, उसको उसका मीनिंग बताने की भी कोशिश करी गई थी बाय द सुप्रीम कोर्ट। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें constitution के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की, तो इसको हम लोग पाँच फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला फेज है 1600 से लेकर के 1765 का। उसके बाद आता है 1765 से लेकर के 1858 का, जो चार्टर एक्ट पास होता है 1858 का, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद 1858 से लेकर के 1919, जहाँ पे 1909 के जो रिफॉर्म्स हुए वो सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे। साथ ही साथ 1919 से लेकर के 1947 का फेज सबसे इंपॉर्टेंट फेज रहा। और उसके बाद आता है last but not the least 1947, जहाँ पे हम लोगों को इंडिपेंडेंस मिल जाती है, और 1950 के बीच का फेज जहाँ पे फाइनली 1950 में जाके हमारे constitution इन फोर्स आ जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले अगर हम लोग बात करें ईस्ट इंडिया कंपनी की, तो ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में इंडिया में आती है। और पहले अगर आपको ये जानने की कोशिश करें कि ईस्ट इंडिया कंपनी का एजेंडा क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था आने का, तो एज सच जब वो एंटर करते हैं इंडिया तो उनका ऑब्जेक्टिव रूल करना या अपने टेरिटरीज को एक्सपैंड करना नहीं था। ये सबसे पहले इंडिया की जो वेल्थ थी, इंडिया की जो रिचनेस थी, चाहे वो आप कॉटन ले लीजिए, चाहे वो आप स्पाइसेस ले लीजिए, उन सारी चीज़ों में इंडिया बहुत ज़्यादा रिच था। तो उसकी रिचनेस के चलते ये लोग इंडिया आते हैं। किस लिए आते हैं? ट्रेडिंग करने के लिए आते हैं। तो 1600 में ये आते हैं एज ट्रेडर्स। लेकिन उसके बाद जब वो इंडिया आते हैं तो वो देखते हैं कि यार इंडिया के लोग तो बड़े भोले भाले हैं, तो वो क्या करने लगते हैं, वो टेरिटोरियल एक्सपेंशन करने लगते हैं, अपनी जो टेरिटरीज हैं उनको एक्सपैंड करने लगते हैं। और उसके थ्रू वो कैसे करते हैं, जैसे कि हम लोगों ने देखा doctrine of lapse by wars करते हैं। कितनी सारी वॉर्स देखी हम लोग ने, चाहे एंग्लो मरा, मराठा वॉर्स हो, एंग्लो मैसूर वॉर्स हो, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो, इन सारी चीज़ों के चलते ये अपनी टेरिटरीज को एक्सपैंड करते हैं। तो कहने की बात यह है कि आते तो ये एज ट्रेडर्स हैं, लेकिन फिर उसके बाद ये बस जाते हैं हमारे देश में। उसके बाद यहाँ पे चार्टर एक्ट यानी कि क्वीन एलिजाबेथ के थ्रू इस ईस्ट इंडिया कंपनी को रूल करने का, पंद्रह साल तक की रूल करने का, कि आपको लेजिस्लेटिव पावर्स ग्रांट कर रही है क्वीन एलिजाबेथ, ऐसा एक चार्टर दिया गया। और उस चार्टर के चलते ईस्ट इंडिया कंपनी को लेजिस्लेटिव पावर्स मिलती हैं तो जब वो इंडिया आते हैं तो उसके थ्रू वो बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाते हैं। उसी तरह से चार्टर ऑफ 1609, 1661 के थ्रू भी इनको लेजिस्लेटिव पावर्स मिलती हैं, लेकिन 1693 का जो चार्टर एक्ट होता है उसके थ्रू इनको कोई legislative powers as such from the queen नहीं मिलती है। अब अगर हम लोग बात करें चार्टर एक्ट ऑफ 1726 की, बहुत इंपॉर्टेंट चार्टर एक्ट था क्योंकि इसके थ्रू बनाया गया ईस्ट इंडिया कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, जो कि फाइनली जो है रूल करने लगे, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने लगे और मेन जो लेजिस्लेटिव पावर था ईस्ट इंडिया कंपनी का इन्हीं के थ्रू एक्सरसाइज करा जा रहा था। क्लियर हो गई बात? आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ, अब यहाँ पे क्या हुआ, मुगल जो एम्पायर था धीरे धीरे मुगल एम्पायर का डिक्लाइन होने लगा और लास्ट मुगल एम्परर औरंगजेब की डेथ के बाद, जो लास्ट मुगल एम्परर था औरंगजेब, औरंगजेब की डेथ के बाद जो कंट्री के जो डेमोग्राफिक्स थी, जो चीज़ें कंट्री में चल रही थी एज सच द टेरिटरीज की बात अगर मैं करूँ तो औरंगजेब की डेथ के बाद बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई क्योंकि जो वांट ऑफ पावर था, हर कोई पावर के लिए लड़ने भिड़ने लगा, किस तरह से एक्सपेंशन करे, किस तरह से टेरिटरीज कैप्चर करे एक दूसरे की। इंडिया में ही ये वॉर्स होने लगी क्योंकि प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे, इस तरह से डिवीजन हुआ करता था एम्पायर्स के बीच में। तो औरंगजेब की डेथ के बाद मुगल एम्पायर, मुगल साम्राज्य, आप देखोगे एग्जिस्टेंस उसका पूरी तरह से ख़त्म ही एक तरह से हो गया था। और उसका किसने फ़ायदा उठाया? उसका फ़ायदा उठाया ईस्ट इंडिया कंपनी ने। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने फ़ायदा इस प्रकार उठाया कि वो अपने आप को और ज़्यादा मजबूत करने लगी हमारी कंट्री में। उसके बाद अगर हम लोग बात करें फाइनल ब्लो की, मतलब किस तरह से जो नेल इन द कॉफिन अगर हम लोग कहें ईस्ट इंडिया कंपनी का किस तरह से इंडिया में हुआ, तो उसको एक बार समझ लेते हैं। सबसे पहले हुई थी 1757 में, 1757 में हुई थी battle of Plassey, battle of Plassey, ठीक है। और यहाँ पे बैटल ऑफ प्लासी में इन्होंने सिराजुद्दौला को ब्रिटिश फोर्सेस ने हरा दिया था। और उसके बाद हुई 1764 में battle of Buxar, battle of Buxar. अब ये जो बैटल ऑफ बक्सर है ना, इसको ही कहा जाता है nail in the coffin. Battle of Plassey में तो ब्रिटिशर्स की जीत जीत हो जाती है, लेकिन 1764 में जो बक्सर पे इनकी जीत होती है, उसने इनकी जो पूरी स्थापना थी उसको पक्का कर दिया हमारी कंट्री में, ठीक है। तो ये दोनों जो वॉर्स हैं इनको आपको एक तरह से दिमाग में रखना है इसको समझने के लिए। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें the last ruler Shah Alam two. Shah Alam two क्या करते हैं, जो दीवानी राइट्स होती हैं, दीवानी राइट्स, दीवानी राइट्स जो होती हैं, वो दे देते हैं किसको? ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देते हैं। अब ये दीवानी राइट्स आप बोलोगे क्या होती हैं? दीवानी राइट्स बेसिकली होती हैं कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू की जो राइट्स होती हैं, कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू के जो राइट्स होती हैं, ये नवा, ये जो शाह आलम टू थे, शाह आलम टू सेवनटीन सिक्सटी, अ, सिक्सटी फाइव में ये जो दीवानी राइट्स हैं ये दे दी जाती हैं किसको? ईस्ट इंडिया कंपनी को by Shah Alam, by Shah Alam two. ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है क्योंकि यहाँ से, यहाँ से जो दीवानी राइट्स और कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू का जो ये राइट मिल जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी को, ये अपने आप को एक्सपैंड करने लगते हैं। हालांकि ये पहले से ही अपनी फैक्ट्रीज इन्होंने स्थापित कर ली थी। कहाँ पे? सबसे पहले फैक्ट्री इन्होंने स्थापित करी थी सूरत में, और फिर उसके बाद मद्रास में, मासुलीपट्टनम में। ठीक है, तो इनकी फैक्ट्रीज जो, अ, फैक्ट्रीज बनाना चाहिए ईस्ट इंडिया कंपनी में, किस लिए? फाइनली जो प्रोडक्ट्स बनाते थे ये ब्रिटिशर्स को ही देते थे, उसका रेवेन्यू जो कलेक्ट होता था वो भी, उसका जो बेनिफिट हुआ करता था वो ब्रिटिशर्स को ही हुआ करता था, इंडियंस को उससे कोई भी बेनिफिट नहीं होता था। लेकिन जानने की बात यह है कि किस तरह से ये इंडिया आते हैं एज ट्रेडर्स, और फिर उनको ये जो राइट मिलती है ये जहांगीर के थ्रू एक फारमैन जो है वो जारी किया जाता है, जिसके थ्रू ये फैक्ट्रीज स्थापित करने लगते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें 1765 से लेकर के 1858 के टाइम पीरियड की, तो इसके बीच बहुत सारे इनैक्टमेंट्स, बहुत सारे लेजिस्लेटिव चेंजेस किए गए हमारी कंट्री में। इसमें सबसे पहले हुआ रेगुलेटिंग एक्ट 1773, उसके बाद 1781 का एक्ट ऑफ सेटलमेंट, उसके बाद आता है पिट्स इंडिया एक्ट 1784, उसके बाद चार्टर एक्ट ऑफ 1813, उसके बाद चार्टर एक्ट ऑफ 1833 एंड 1853 रिस्पेक्टिवली। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कुछ ना कुछ लेजिस्लेटिव चेंजेस करे जा रहे थे। मान के चलिए अगर हम लोग चार्टर एक्ट 1883 की बात करें, 1833 की बात करें, और मोर स्पेसिफिकली अगर हम लोग 1909 के बारे में पढ़ेंगे तो बहुत सारे ऐसे फॉल्ट से, ऐसी कमियां थी जिसको दूर करने के लिए एक और चार्टर एक्ट, एक और इनैक्टमेंट पास किया जाता था। तो बहुत सारे चेंजेस हुए। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें 1773 के चा-, रेगुलेटिंग एक्ट की, तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले स्ट्रॉन्ग कंट्रोल, अ, जो है ब्रिटिशर्स का वो हो गया कंपनी के ऊपर। अभी तक क्या था, ब्रिटिशर्स का एज सच कंट्रोल नहीं था ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर, लेकिन 1773 के चा-, रेगुलेटिंग एक्ट से जो ब्रिटिशर्स थे उनका कंपनी के ऊपर कंट्रोल हुआ। अब ये क्यों हुआ, देखिए जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई और जब दीवानी राइट्स दे दी गई ईस्ट इंडिया कंपनी को, रेवेन्यू कलेक्शन की और अदर अन्य भी पावर्स दी गई, तो उसके बाद शुरू हो गई मैल एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि अब जो सर्वेंट्स थे कंपनी के, ये मेन रूलर्स थे, क्योंकि जो, जो जिनकी कंपनी थी वो ऑलरेडी इंग्लैंड में थे, तो अब जो कंपनी के सर्वेंट्स थे वो मेन रूलर्स थे। अब कंपनी सर्वेंट्स के अंडर जो एम्प्लॉयज़ आया करते थे उन एम्प्लॉयज़ की सैलरी बहुत कम हुआ करती थी। उस कम सैलरी के चलते वो एम्प्लॉयज़ जो थे वो पुअर जो indian पीपल थे, indian गरीब लोग थे, उनसे ये लोग एक्सट्रैक्ट करते थे, कुछ ना कुछ गिफ्ट ले लेते थे, पैसा ले लेते थे, उनको एक्सप्लॉइट करते थे। तो उस कारण क्या हुआ, जब, अ, ये सारी प्रॉब्लम्स अराइज हुई, साथ ही साथ उसका जो कैपिटल अमाउंट था वो ख़त्म हो गया। अब इस कैपिटल अमाउंट के ख़त्म होने का कारण था कि भाई, अ, फेमाइन आ गया कंट्री में, आप अच्छी तरीके से एडमिनिस्टर नहीं कर पा रहे थे, भले ही आपके पास दीवानी राइट्स थी लेकिन आपका एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी तरीके से नहीं हो पा रहा था। तो उसके बाद जब ये बात ब्रिटिशर्स के सामने जाती है, ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने जाती है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जिसको रूल करने के लिए एक चार्टर पास किया गया था और वो अगर अभी डेफिशिएंसी में है, यानी कि उसके पास पैसे नहीं हैं, और उसके जो, अ, जो ओनर्स हैं कंपनी के, जो मालिक हैं, वो रिच होते जा रहे हैं और कंपनी डिफ़ॉल्ट में, ऐसा कैसे हो सकता है। तो उसके बाद बेसिकली ये जो रेगुलेटिंग एक्ट है 1773 का, ये पास किया गया, जहाँ पे ब्रिटिशर्स की जो है स्ट्रॉन्ग कंट्रोल हो गई कंपनी के ऊपर। अब यहाँ पे सर वॉरेन हेस्टिंग्स को पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया जाता है, ठीक है। 1773 के एक्ट से ही गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल किसको बनाया जाता है? सर वॉरेन हेस्टिंग्स को, ठीक है। अब यहाँ पे बंगाल की सुप्रीमेसी बहुत ज़्यादा होती है, तो बॉम्बे, मद्रास, जो भी मतलब आप देखोगे जो टेरिटरीज थी वो बंगाल के सबऑर्डिनेट थी, जो भी लॉज फ्रेम करे जाएँगे वो बंगाल के थ्रू ही करे जाएँगे। साथ ही साथ 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से एक सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था एट कैलकाटा। क्लियर हो गई बात। तो ये कुछ मेजर चेंजेस थे जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के माध्यम से करे गए। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, यहाँ पे क्या किया गया, जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे उनको कमर्शियल अफेयर्स दे दिए गए, जैसा कि मैंने बताया था court of directors of board of control बनाया गया और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को पॉलिटिकल अफेयर्स दिए गए। साथ ही साथ यहाँ पे चेंज एक पिट्स इंडिया एक्ट से ये हुआ था कि 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट से जो ब्रिटिश टेरिटरीज इंडिया में हुआ करती थी उनको पहली बार ब्रिटिश पोजेशंस का नाम दिया गया कि जो indian टेरिटरीज थी हैं तो ये indian टेरिटरीज, तो इनको ब्रिटिश पोजेशंस का नाम पिट्स इंडिया एक्ट 1784 से पहली बार दिया जाता है।
अब अगर हम लोग बात करें चार्टर एक्ट ऑफ 1833 की, तो सबसे बड़ा चेंज जो है वो ये किया गया, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे उनको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का नाम दिया, और ऐसे पहले जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनते हैं वो बनते हैं लॉर्ड विलियम बेंटिक। ठीक है, लॉर्ड मैकॉले इंडिया के पहले लॉ कमीशन की स्थापना करी जाती है। चेयरमैनशिप किसकी होती है? लॉर्ड मैकॉले की। बहुत बड़ी शख्सियत है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा किसके लिए लॉर्ड मैकॉले सबसे ज़्यादा फेमस हैं। ठीक है, साथ ही साथ started British colonisation of India. अब इसके माध्यम से क्या हुआ, जो ब्रिटिश कोलोनाइजेशन था इंडिया का वो शुरू हो गया था 1833 के चार्टर एक्ट से। कोलोनाइजेशन यानी कि कॉलोनीज बनाने लगे थे ब्रिटिशर्स, अपनी कॉलोनीज बनाने लगे थे। साथ ही साथ यहाँ पे जो एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट थे, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के जो भी इनैक्टमेंट हुआ करते थे वो अब इंडिया पे भी लागू कर दिए गए। साथ ही साथ जो लेजिस्लेटिव पावर्स थी गवर्नर जनरल इन काउंसिल की, यहाँ पे एक फोर्थ मेंबर ऐड कर दिया गया। ये लेजिस्लेटिव पावर्स किसके थ्रू गवर्न करी जाएंगी, एक्सरसाइज करी जाएंगी, तो it added the fourth member जो कि लॉ मेंबर था। ठीक है, अब अगर हम लोग बात करें चार्टर एक्ट ऑफ 1853 की, ये लास्ट चार्टर एक्ट था और इसमें जो मेन चेंज किया गया वो ये कि एक सेपरेट लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई 12 मेंबर्स की। चार्टर एक्ट ऑफ 1853 से एक सेपरेट लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई जिसमें 12 मेंबर्स थे। साथ ही साथ मेन चेंज जो था, इंपॉर्टेंट चेंज ये था कि सिविल सर्विसेज को इंट्रोड्यूस किया गया था एज ओपन बेस्ड कंपटीशन। ठीक है, जो आज को हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम देख रहे हैं, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, उसको इंट्रोड्यूस किया गया था 1853 के चार्टर एक्ट से, याद रखिएगा। साथ ही साथ separation of legislature from executive, ठीक है, इसको मैं वाइट से लिख दे रही हूं, separation of legislature from executive. अब ये आप फर्स्ट पॉइंट में देख सकते हैं किस तरह से एक लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई 12 मेंबर की। तो ये एक मेन एजेंडा ये था कि लेजिस्लेचर को एग्जीक्यूटिव से सेपरेट करने का। साथ ही साथ लोकल रिप्रेजेंटेशन का जो कॉन्सेप्ट था वो पहली बार प्रचलन में आया 1853 के चार्टर एक्ट से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अगर हम लोग बात करें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 की, बहुत फंडामेंटल चेंजेस किए गए। जैसे कि सबसे पहले आप देख सकते हैं गवर्नर जनरल को वाइसरॉय का नाम दिया गया और ऐसे पहले वाइसरॉय बनते हैं लॉर्ड कैनिंग। याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है लॉर्ड कैनिंग के ऊपर क्वेश्चन।
तो बेसिकली गवर्नर जनरल जो है उनका नाम चेंज करके अब वाइसरॉय कहलाएँगे। साथ ही साथ जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो हम लोग देखते चले आ रहे हैं उनको अबॉलिश कर दिया जाता है 1858 के charter government of India act से। सॉरी, चार्टर एक्ट का तो अंत हो गया था 1853 में ही। बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो अबॉलिश किए जाते हैं 1858 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से। साथ ही साथ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है उनको पावर दे दी जाती है, चाहे वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल हो, चाहे वो कमर्शियल अफेयर्स हो, चाहे वो पॉलिटिकल अफेयर्स हो। किसको पावर दे दी गई? इन दोनों ही की ये दे दी जाती है। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का ऑफिस बना दिया जाता है और इस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को कंप्लीट अथॉरिटी दे दी जाती है, पूरी अथॉरिटी, चाहे वो रूल मेकिंग हो, चाहे वो रेगुलेशंस हो, चाहे वो गवर्नेंस हो, कौन करेगा? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट करेगा। और इस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को असिस्ट कौन करेगा? इसके लिए 15 मेंबर की एक काउंसिल बनाई जाती है। इस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को असिस्ट करने के लिए 15 मेंबर्स काउंसिल बनाई जाती है। और यहाँ पे जो 15 मेंबर्स काउंसिल होती है ना, ये इसको असिस्ट करेगी ऑन द टॉपिक्स जिस पे भी, जैसे law, law मेकिंग है, डिसीजन मेकिंग है, कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस करने हैं तो उसके ऊपर इनको असिस्ट करा जाएगा। और ये जो आप देख रहे हो ना, जो वाइसरॉय है, ये भी सब ऑर्डिनेट था under the secretary of state. बहुत बड़ी पोजीशन बनाई गई थी ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की। साथ ही साथ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को बॉडी कॉर्पोरेट बनाया जाए, बनाया गया। अ, ये जो 1858 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, इसके थ्रू सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को बॉडी कॉर्पोरेट बनाया गया, यानी कि अब इसको सू भी किया जा सकता है और ये सूट ला भी सकता है in the name of the secretary of state. It was made a body corporate. ठीक है, इंडिया में सूट अगर लाया जाता है, अ, तो वो किसके नाम पे लाया जाता है? इंडिया में अभी करंटली बॉडी कॉर्पोरेट कौन अथॉरिटी है? कमेंट सेक्शन में शेयर करिए। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें indian काउंसिल एक्ट 1909 की, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है? इसको very famously it is known as the Morley Minto reforms. ठीक है, यहाँ पे सेक्रेटरी कौन थे और वाइसरॉय कौन थे ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, मैं नहीं बताऊँगी। ठीक है, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से ये फेमस था। साथ ही साथ इससे जो मेन चेंज किया गया वो ये किया गया, जो लेजिस्लेटिव की जो, अ, लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी उसका साइज इंक्रीज किया गया, यानी कि the number of members in the legislative council were increased, चाहे वो सेंट्रल, अ, लेजिस्लेटिव काउंसिल हो चाहे वो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल हो। ठीक है, साथ ही साथ जो इनडायरेक्ट इलेक्शंस का जो प्रिंसिपल था, इलेक्शंस के प्रिंसिपल को रिकॉग्नाइज किया गया और 1909 के indian काउंसिल एक्ट से जो मुस्लिम्स थे उनको सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया, यानी कि Muslims can choose their representatives directly. ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से सबसे बड़ा जो चेंज किया गया वो था कि डायआर्की को इंट्रोड्यूस किया गया। डायआर्की में क्या होता है, two rulers, there are two rulers, या इसको आप डिवाइड कर सकते हो। यहाँ पे डायआर्की इंट्रोड्यूस करी गई सेंट्रल और प्रोविंशियल लिस्ट के बीच में। प्रोविंशियल लिस्ट को फर्दर डिवाइड किया गया रिजर्व और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट में। साथ ही साथ यूनिटरी स्ट्रक्चर जो है, जहाँ पे लॉज जो है सेंट्रल लेजिस्लेचर के के द्वारा बनाए जा रहे थे, और ये जो लॉ सेंट्रल लेजिस्लेचर बना रहा था इसको कभी चैलेंज नहीं किया जा सकता था, इसीलिए इसको एक यूनिटरी स्ट्रक्चर की तरह भी आप कह सकते हो कि इसका एक यूनिटरी स्ट्रक्चर था। उसके बाद देखिए, no responsible government was there at the centre, centre पे कोई रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट नहीं थी। The central government was directly responsible to whom? To the British Parliament through the Secretary of State. Secretary of State के थ्रू जो गवर्नमेंट थी वो रिस्पॉन्सिबल थी directly to the British government. साथ ही साथ यहाँ पे सेपरेट इलेक्टोरेट्स जो है वो भी एक्सटेंड कर दिए गए थे, लेकिन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1919 का बहुत बुरी तरीके से फेल हो गया था। तो इतना ही आपको इस पर, पर्सपेक्टिव से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे साइमन कमीशन का जो रोल है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये सेवन मेंबर्स का कमीशन था, इसने अपनी रिपोर्ट 1930 में सबमिट करी। सबमिट तो ज़रूर करी, लेकिन इसको पूरी तरह से बॉयकॉट कर दिया गया था। साइमन गो बैक के नारे लगाए गए थे। क्यों? क्योंकि एक ऑल वाइट्स कमीशन था, यानी कि ये जो सातों मेंबर्स थे ये सातों मेंबर्स वाइट्स थे, ब्रिटिशर्स थे, और इंडिया को इसमें, indian मेंबर्स को, इंडियंस को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया था, इसीलिए इसको बॉयकॉट किया गया। और ये बेसिकली आया था रिव्यू करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को। जो रिपोर्ट इसने सबमिट करी ये फाइनली जाके 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट का बहुत बड़ा बेस बन जाती है, ये भी याद रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट की, ये कहा जाता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो 1935 का है, ये आज का जो हमारा constitution आप देख रहे हैं ना, ये कॉपी है of government of India act. कुछ there are exceptions as well, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हटाई गई हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो हैं एज इट इज़ आपको मिलेंगी from the government of India act 1935। सबसे पहला जो आप देखोगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से इंसर्शन किया गया वो था ऑल इंडिया फेडरेशन का, जहाँ पे तीन लिस्ट में डिवाइड कर दिए गए सब्जेक्ट को। फेडरल लिस्ट थी, प्रोविंशियल लिस्ट थी और कॉन्करेंट लिस्ट थी। जैसा कि आज हम लोग देखते हैं तीन लिस्ट हमारे पास है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। तो ऑल इंडिया फेडरेशन बनाया गया, साथ ही साथ सेंटर पे भी डायआर्की जो है वो इंट्रोड्यूस करी गई।
बाय कैमरल लेजिस्लेचर कर दिया गया छह प्रोविंसेस में। There was bicameral legislature in what in six provinces साथ ही साथ जो 1858 का जो काउंसिल बनाया गया था, उस काउंसिल को 1935 के गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट से अबॉलिश कर दिया गया। साथ ही साथ बहुत बार ये एग्ज़ाम में पूछा गया है कि जो फेडरल कोर्ट था 1937 का अपनी पावर कहाँ से गेन करता था? इस कोर्ट की स्थापना हुई थी 1935 के गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट से। साथ ही साथ रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया भी जो है एस्टैब्लिश किया गया था by the government of India act 1935 और साथ ही साथ federal public service commission, provincial public service commission, joint public service commission, ये सारे जो हैं इंट्रोड्यूस करे गए थे 1935 के एक्ट में। जैसा कि अब हम लोग देखते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, चाहे वो यूपीपीएससी हो, चाहे वो बीपीएससी हो, तो ये क्या है? स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन है और साथ ही साथ जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन का भी प्रावधान हमारे संविधान में मिलता है। क्लियर हो गई बात? 1935 के एक्ट से। और देखिए क्या किया गया, सेपरेट इलेक्टोरेट जो है एक्सटेंड करे गए थे 1919 के एक्ट से भी और साथ ही साथ 1935 के एक्ट से सेपरेट इलेक्टोरेट्स दे दिए गए किसको? डिप्रेस्ड क्लास को और विमेंस को और लेबरर्स को, ठीक है। ये सारी मेजर चेंज चेंजेस जो थे 1935 के एक्ट से करे गए थे, कहाँ पे? हमारी कंट्री में। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जो कैबिनेट मिशन था 1946 का, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे इंडिपेंडेंस में, चाहे आप कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में कह लो, कैबिनेट मिशन के थ्रू ही हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। सबसे पहली बात, तीन मेंबर्स थे कैबिनेट मिशन में, कौन कौन थे? Pethick Lawrence, A V Alexander and sir Stafford Cripps, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये तीन मेंबर्स थे। इस कैबिनेट मिशन के थ्रू इंडिपेंडेंस इंडिया की जो है वो एस्टैब्लिश एक तरह से करी गई और साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को सेटिंग अप के लिए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के को सेटअप करने के लिए ये कैबिनेट मिशन इंडिया में आया था। साथ ही साथ कैबिनेट मिशन ने एक इंटरिम गवर्नमेंट को फॉर्म करने के लिए भी प्रपोज किया था, जैसा कि आप सब लोग जानते होंगे। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं indian इंडिपेंडेंस एक्ट की, जिसके वजह से आज हम लोग भारत के नागरिक अपनी फंडामेंटल राइट्स को एंजॉय करते हैं। भारत एक आज़ाद देश है।
तो indian इंडिपेंडेंस एक्ट ने दो कंट्रीज दो डोमिनेंस में बांट दिया, इंडिया और पाकिस्तान। देखिए इंडिया पाकिस्तान के डिवीजन में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आ जाती हैं, चाहे वो पार्टीशन ऑफ बंगाल है, चाहे वो मोहम्मद अली जिन्ना का जो बीज है बोना कि हमें एक सेपरेट कंट्री चाहिए है, सेपरेट कंट्री चाहिए है, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आ जाती हैं। लेकिन indian इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 से दो डोमिनेंस बना दिए गए, इंडिया और पाकिस्तान। साथ ही साथ India was declared independent August 15 उन्नीस सौ nineteen forty seven. अगस्त 15 1947 को इंडिया को डिक्लेयर कर दिया गया as a independent sovereign country. ठीक है, सॉवरेन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, सॉवरेन कंट्री। अच्छा, एक बात आपको और मैं बताऊंगी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी ना 1947 से पहले, 1947 के एक्ट ने ही उसको एक सॉवरेन पावर दी थी, वरना कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी अगर लॉज बनाती, अगर ये sovereignty Indian Indian independence act के थ्रू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को नहीं दी जाती तो आज भी हम लोग सब ऑर्डिनेट होते टू द ब्रिटिश पार्लियामेंट। जो भी लॉज बनाए जाते, जो भी रूल्स बनाए जाते, वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के सब ऑर्डिनेट ही होता। साथ ही साथ ये जो है indian इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 ने जो वॉइसरॉय का ऑफिस था वो अब अबॉलिश कर दिया और अब आ गए गवर्नर जनरल। और पहले गवर्नर जनरल कौन बनते हैं? फर्स्ट गवर्नर जनरल बनते हैं लॉर्ड माउंटबेटन। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को दो डोमिनेंस में बांट दिया, यानी कि ये कहा कि इंडिया और पाकिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान दोनों अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज बना लें और अपना अपना constitution प्रिपेयर करें ताकि आपकी गवर्नेंस जो है वो ईजी हो पाए। ठीक है, साथ ही साथ 1946, 1947 के इंडिपेंडेंस एक्ट के थ्रू एक बाउंड्री कमीशन की भी स्थापना करी और इसके जो हेड थे वो कौन थे? रैडक्लिफ। ठीक है, और इसी बाउंड्री कमीशन को हम लोग रैडक्लिफ लाइन जो है उसका क्रिएट किया गया और इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली जो लाइन है वो है रैडक्लिफ लाइन, और ये बाउंड्री कमीशन के को स्थापित किया गया था अंडर सर रैडक्लिफ। क्लियर हो गई बात? तो ये बात हो गई आपके indian इंडिपेंडेंस एक्ट की, जिसके थ्रू हम लोगों को इंडिपेंडेंस मिलती है। India was declared a sovereign country. Constituent assembly को पावर मिलती है कि आप अपना constitution बनाइए और अपने यूनिट्स को उसके थ्रू गवर्न करिए। साथ ही साथ यहाँ पे जो बाउंड्री कमीशन है उसकी स्थापना करी जाती है और वॉइसराय के जो ऑफिस है उसको अबॉलिश कर दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, बहुत आज भी अगर हम लोग पीछे के बारे में सोचें, यानी कि वो टाइम जब हमें इंडिपेंडेंस मिल जाता है और उसके बाद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है constitution को बनाने में लग जाती है, उसका ड्राफ्ट प्रिपेयर करा जाता है, वो सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली ब्यूटीफुल हैं, उसको समझते हैं। देखिए जो फर्स्ट मीटिंग थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की वो कब हेल्ड हुई? वो हुई 9 दिसंबर 1946 को। कई बार ये सारी चीज़ें जो हैं ये एग्जाम में पूछी जाती है। 9 दिसंबर 1946 as a sovereign constituent assembly of India. On 11th December Doctor Rajendra Prasad was elected as a permanent chairman. कौन बनता है permanent chairman? Doctor Rajendra Prasad. इसके टेम्पररी चेयरमैन कौन बनाए जाते हैं? इसके टेम्पररी चेयरमैन कौन बनाए जाते हैं? कमेंट सेक्शन में शेयर करिए, चाहे गूगल ही करके करिए, लेकिन कमेंट सेक्शन में बताइए। It appointed various committees to deal with different aspects of the constitution. Constitution के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को डील करने के लिए बहुत सारी कमिटीज को स्थापना करी गई, ठीक है। On the basis of first, जिसके अब उन कमिटीज की जो रिपोर्ट्स आई उसके बेसिस पे पहला ड्राफ्ट जो है हमारे constitution का उसको प्रिपेयर किया गया, ठीक है। On 29th August 1947, a drafting committee of seven members was set up on the um, uh, regarding the constitution and which was chaired by Doctor B R Ambedkar. अब ये ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन बने? डॉक्टर बी आर अंबेडकर बने, ठीक है। तो पहली मीटिंग कब हेल्ड हुई? 9 दिसंबर 1946 को हुई as a sovereign constituted assembly, constituent assembly of India. और 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को एज द परमानेंट चेयरमैन बना दिया जाता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। बहुत सारी कमिटीज़ को बनाया गया डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे constitution की डील करने के लिए। हम अगर अपना constitution देखें तो उसमें किस तरह से एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और judiciary को डिवाइड किया गया है, आप लोग अच्छे से बेयर एक्ट में देख सकते हैं। तो उन कमिटीज़ के रिपोर्ट पे एक ड्राफ्ट को प्रिपेयर किया गया, एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई जिसमें सेवन मेंबर्स थे और उस ड्राफ्टिंग कमेटी को कौन हेड कर रहा था? Doctor B R Ambedkar. आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जो ड्राफ्ट constitution था उसको जनवरी 1948 में पब्लिश कर दिया गया। बेसिकली पीपल ऑफ इंडिया यानी कि indian पीपल के लिए, indian इंडिया के लोगों के लिए उसको 1948 में पब्लिश किया गया और आठ महीने का टाइम दिया गया कि आप ये ड्राफ्ट को डिस्कस करिए और इससे रिलेटेड अगर कोई अमेंडमेंट है तो उसको बिल्कुल प्रपोज कर सकते हैं। तो लगभग साढ़े सात हज़ार जो है अमेंडमेंट सजेस्ट करे गए थे, जहाँ पे दो हज़ार कुछ अमेंडमेंट्स के ऊपर डिस्कशन हुआ था और वो चेंजेस किए गए थे, लेकिन अमेंडमेंट से रिलेटेड लगभग साढ़े सात हज़ार अमेंडमेंट से रिलेटेड प्रपोजल्स आए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने।
अब ये चीज़ जो है, ये चीज़ आपको याद रखनी है क्योंकि ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। The Constituent Assembly held 11 sessions. Uh, the draft constitution was considered for 114 days. The Constituent Assembly sat for 2 years 11 months and 18 days. दो साल 11 महीने और 18 दिन तक की मीटिंग्स जो है, सेशंस हेल्ड करे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने, और ड्राफ्ट constitution को 114 दिन तक की कंसिडर किया गया। अमेंडमेंट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब देखिए, अब यहाँ पे ये चीज़ जो है ये प्रीलिम्स का एक पार्ट बन जाती है। क्या कहती है? आर्टिकल्स 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324, 3, 366, 367, 372, 380, 388, 391, 392 और 393, ये एट वंस इन फोर्स आ जाते हैं। <clears throat> ठीक है, ये जो आर्टिकल्स हैं ये at, at once in force आ जाते हैं। तो ये जो आर्टिकल्स हैं जो मैंने अभी आपको रीड आउट करे, ये एट, ये इन फोर्स आ जाते हैं जैसे ही ये प्रिपेयर होता है। ठीक है, enforce at once the remaining provisions. अब जो बचे हुए प्रोविजंस थे constitution के, ये 26 जनवरी 1950 को इन्फोर्स आते हैं। तो इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है, एग्जामिनर पूछता है कि वो कौन से प्रोविजंस हैं जो एट वंस इमीडिएटली जो है वो इन्फोर्स हो जाते हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे सिटीजनशिप से रिलेटेड जो, अ, हमारे आर्टिकल्स हैं, साथ ही साथ यहाँ पे आप देखोगे जो कमेंसमेंट से रिलेटेड आर्टिकल्स हैं 393, ये सारी चीज़ें जो हैं इन्फोर्स एट वंस आ जाती हैं। और जो रिमेनिंग प्रोविजंस हैं ये बेसिकली आते हैं 1950, जनवरी 1950 को इन्फोर्स। ठीक है, तो ये जो है ये यहाँ पे जो कमेंसमेंट डेट है, कमेंसमेंट डेट में ये इन्फोर्स आते हैं, दैट इज 26 जनवरी 1950। तो ड्राफ्ट constitution के ऊपर बहुत सारी डिबेट करी गई, अमेंडमेंट्स के लिए पूछा गया और फाइनली 11 सेशंस हेल्ड करे और इन 11 सेशंस में 114 डेज तक के लिए लोग बैठे। तो ये सारी हम लोगों ने देखी एक ब्रीफ हिस्ट्री हमारे constitution of india के बारे में। I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें थोड़ी-थोड़ी क्लियर हुई हों अपने दिमाग में। तो इसी के साथ आज का सेशन जो है हमारा पूरा होता है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Take care and good bye.